इस प्रॉब्लम में हमें कह रहा है find the value of W for which the string BC will be horizontal. ये आपकी जो स्ट्रिंग BC है इसको हॉरिजॉन्टल रहना चाहिए, उसके लिए W की वैल्यू कितना रहेगी। देखिए अगर मैं W को यहाँ से हटा दूँगा तो ये जो C point है ये ऊपर चला जाएगा। अगर यहाँ पे W बहुत ज़्यादा लगा दूँगा तो ये वाला C point क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। हमको यहाँ पे W कितना लगाना चाहिए कि ये जो BC है वो AD के हॉरिजॉन्टल रहे, ये हॉरिजॉन्टल रहे। तो हम क्या करेंगे, हमको W निकालना है, हम LAMI'S THEOREM लगाएँगे। तो देखिए पहले मैं B point पे LAMI'S THEOREM लगा रहा हूँ। तो B point पे देखिए तीन फोर्स लग रहे हैं, AB लग रहा है, BC लग रहा है और 300 न्यूटन का लग रहा है। मतलब मैं लिख सकता हूँ force in AB upon is equal to force in BC upon is equal to 300 upon, ये हमने लिख दिया। अब हमको इन तीनों फोर्सेस के बीच का एंगल निकालना है। तो हम क्या करेंगे, हम इस लाइन को पीछे की ओर एक्सटेंड कर लेंगे। जब इस लाइन को पीछे की ओर एक्सटेंड करेंगे तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, ठीक। और अब हम क्या करेंगे, उसके बाद हम इस लाइन को भी पीछे की ओर एक्सटेंड कर लेंगे और ये वाली लाइन भी यहाँ से कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। अब ये दोनों लाइन आपकी पैरेलल है और ये दोनों लाइन की लेंथ सेम रहेगी, तो इन दोनों लाइन की लेंथ कितना बोला मैंने, P बोल दिया। ये दोनों की सेम क्यों रहेगी, क्योंकि BC इसके पैरेलल है, ये दोनों पैरेलल है, इसलिए ये इन दोनों की लेंथ क्या आएगी, बराबर आएगी। हमें तो एंगल निकालना है इन सबके बीच में, तो पहले क्या करते हैं, हम ये वाला डिस्टेंस निकाल लेते हैं। देखिए इस वाले डिस्टेंस को मैंने क्या बोला है, it is our x. अगर ये डिस्टेंस आपका एक्स है तो इसका डिस्टेंस यहां से ये वाला डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस निकालना तो क्या करना पड़ेगा, टोटल कितना है, 8 है। इस 8 में से मैंने इस x को माइनस कर दूँगा और इस 4 को माइनस कर दूँगा तो ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा। तो ये डिस्टेंस कितना आएगा, 8 माइनस 4 माइनस एक्स, तो ये आपको मिलेगा 4 माइनस एक्स। ये कैसे निकाला, पूरे 8 में से मुझे कितना माइनस करना पड़ेगा, इस x को माइनस करना पड़ेगा और इस 4 को माइनस करना पड़ेगा। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 4 आएगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे 4 आपको दिया हुआ है। तो 8 माइनस 4 माइनस एक्स, तो ये आपका आ गया 4 माइनस एक्स। तो यहाँ पे देखिए एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है और यहाँ पे भी आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दूँगा। हम जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है, perpendicular square is equal to hypotenuse square minus base square. तो देखिए मैंने P square is equal to 3 square minus x square लिख दिया। यहां पे भी मैं पाइथागोरस थ्योरम लगा सकता हूं। यहां पे भी मैं लिख सकता हूं P square is equal to hypotenuse square that is 2 square Minus base square that is four minus x का होल स्क्वायर। अब इन दोनों में पी आपका सेम है, मतलब मैं इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर सकता हूं। मैं लिख सकता हूं three square minus x square is equal to two square minus four minus x का होल स्क्वायर। इसको मैं एक्सपांड कर सकता हूं। इसको मैं एक्सपांड करूंगा तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्म है, that is a square minus two a b plus b square. तो ये आपका आएगा sixteen minus eight x plus x square. अब अंदर मैं माइनस का मल्टीप्लाई कर दूंगा, आपकी ये वाली इक्वेशन बन जाएगी। इससे देखिए एक्स स्क्वायर यहां पे भी, एक्स स्क्वायर यहां पे भी, दोनों एक्स स्क्वायर आपके कट जाएंगे, तो आपको मिलेगी एक्स की value that is twenty one, twenty one upon eight मिलेगी। तो आपको ये एक्स की वैल्यू मिल गई। अगर ये वाला एक्स मिल गया मतलब आपको फोर माइनस एक्स भी मिल गया। तो देखिए आप क्या कर सकते हैं, अब ये वाला एंगल निकाल सकते हैं, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल निकालना है तो हम क्या करें, यहाँ पे हम यहाँ पे साइन थीटा लगाते हैं। साइन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, तो परपेंडिकुलर आपका कितना है, एक्स है, और हाइपोटेन्यूज आपका कितना है, थ्री है। तो आपने लिखा sine theta is equal to x divided by three. X आप जानते हैं, आप निकाल चुके हैं, ट्वेंटी वन बाई एट निकाल चुका है, तो आज से थीटा की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी sixty one point zero four degree. तो देखिए ये एंगल आपने निकाल लिया sixty one point zero four degree. इसी तरीके से आप क्या करेंगे, यहां वाला भी एंगल निकाल लेंगे। ये एंगल निकालना तो यहां पे भी आप साइन थीटा लगा देंगे। साइन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। यहां पे परपेंडिकुलर कितना होगा, फोर माइनस एक्स, और हाइपोटेन्यूज आपका कितना है, टू है। तो आपने लिखा देखिए sine theta equal to four minus x divided by two. यहां पे एक्स की वैल्यू आप पुट कर देंगे, twenty one upon eight put कर देंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of theta, आपका आएगा forty three point four three degree. तो ये एंगल आपने निकाल लिया forty three point four three degree. अब हम आराम से लिख सकते हैं। अब देखिए हमको एंगल्स मालूम है, जब हम फोर्स इन ए बी लिखेंगे, देखिए ये ए बी है, फोर्स इन ए बी लिखेंगे तो थ्री हंड्रेड और बी सी के बीच का एंगल देखेंगे, तो इन दोनों के बीच का एंगल आपको यहां पर नजर आ रहा है। ये एंगल आपको कितना नजर आ रहा है, नाइंटी डिग्री नजर आ रहा है। तो आपने यहां पे क्या लिख देंगे, साइन नाइंटी लिख देंगे। अब फोर्स इन बीसी को देखिए, ये फोर्स इन बीसी जब लेंगे तो इन दोनों के बीच का एंगल देखेंगे। अब इन दोनों के बीच का एंगल कितना आएगा, one eighty minus sixty one point zero four आएगा। तो वन एट्टी माइनस sixty one point zero four करेंगे तो ये आ जाएगा hundred and eighteen point nine six आ जाएगा। तो फोर्स इन बीसी अपॉन आपने लिख दिया इतना। अब देखिए थ्री हंड्रेड अपॉन लिखेंगे, जब थ्री हंड्रेड अपॉन लिखेंगे तो ए बी और बीसी के बीच का एंगल देखेंगे तो देखिए यहां पे ये नाइंटी है, आप इस 90 में से 90 में 61.04 ऐड कर दीजिए तो इन दोनों के बीच को आप, आपको एंगल पता चल जाएगा। तो ये आपका कितना आ जाएगा? 151.04 तो आपने लिख दिया साइन 151.04 अब आप पहले और तीसरे को इक्वेट करेंगे तो फोर्स इन ए भी आ जाएगा तो वो आपका आ जाएगा 619.58 न्यूटन। आप सेकंड और थर्ड को इक्वेट कर देंगे तो फोर्स इन बीसी आ जाएगा, फोर्स इन बीसी आपका आ जाएगा 542.1 न्यूटन। इसके बाद आप सी पॉइंट पर लामिस लगाएँगे। देखिए हमको पहले बी सी में निकालना पड़ेगा। अगर डब्ल्यू निकालना है तो आपको बीसी में मालूम होना चाहिए। तो हमने बीसी में निकाल लिया, बी का फ्री बॉडी डायग्राम बना के बी पॉइंट पे आप LAMI'S THEOREM लगा के आपने बीसी में निकाल लिया। अब हम सी पे लामिस लगा रहे हैं। सी पे लामिस लगाएँगे तो हम लिखेंगे force in BC upon is equal to force in CD upon is equal to W upon. अब फोर्स इन बीसी, देखिए ये बीसी है, फोर्स इन बीसी अपॉन लिखेंगे तो इन दोनों के बीच का एंगल आपको देखना पड़ेगा, सीडी और डब्ल्यू के बीच में। तो सीडी और डब्ल्यू के बीच में एंगल कितना आएगा? 180 माइनस 43.43 आएगा। तो 180 में से 43.43 को अगर आप माइनस कर करेंगे तो ये आपका आएगा 136.57 डिग्री। तो इसको आप लिख देंगे साइन 136.57 डिग्री। अब फोर्स इन सीडी है, ये फोर्स इन सीडी अपॉन लिखेंगे तो अपन को बीसी और डब्ल्यू के बीच का एंगल देखना पड़ेगा। तो इन दोनों के बीच का एंगल आपको 90 डिग्री यहाँ पे नजर आ रहा है, तो यहाँ पे लिख देंगे साइन 90। अब डब्ल्यू अपॉन लिखेंगे, डब्ल्यू अपॉन लिखेंगे तो बीसी और सीडी के बीच का एंगल देखेंगे तो ये एंगल आपका 43.43 है और ये 90 है, ये आपका 90 है। तो 90 प्लस 43.43 कर देंगे तो यहाँ पे लिख देंगे साइन ऑफ 133.43। अब क्या करेंगे, आप इन दोनों को इक्वेट कर दीजिए। अभी पहले तो आपको इन दोनों को इक्वेट करना पड़ेगा, डब्ल्यू निकालना है आपको, डब्ल्यू निकालना है तो फोर्स इन बीसी तो आपको मालूम है, तो फोर्स इन बीसी यहाँ पे आप पुट कर देंगे और इन दोनों को इक्वेट कर देंगे तो डब्ल्यू आ जाएगा, और फोर्स इन बीसी यहाँ पे पुट कर देंगे और इन दोनों को इक्वेट कर देंगे तो फोर्स इन सीडी आ जाएगा। तो फोर्स इन सीडी आपका आएगा 788.54 न्यूटन और डब्ल्यू आपका आएगा 572.65 न्यूटन। ध्यान रखिएगा ये जो फोर्स इन बीसी आप पहले निकाल चुके हैं यहाँ पे, ये वैल्यू पुट करने के बाद इन दोनों को इक्वेट करिएगा तो फोर्स इन सीडी आ जाएगा, इन दोनों को इक्वेट करिएगा तो डब्ल्यू आ जाएगा।